हेलो फ्रेंड्स, आप सबका हमारे YouTube channel the efficient engineer में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम फिर एक नए टॉपिक के साथ आए हैं, फ्लैंज की प्रेशर और टेम्परेचर रेटिंग। आज हम समझेंगे कि किसी फ्लैंज का, आप लोगों ने देखा होगा 150 क्लास होती है, 300 क्लास होती है, 600 क्लास होती है, 900, 1500, 2500। तो फ्रेंड्स, ये होती क्या है? उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियोज़ को लाइक कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जिससे हमारी नई वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलती रहें। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक flange rating. Flange की क्लास है क्या? किसी दिए गए टेम्परेचर पर वह फ्लैंज कितना प्रेशर झेल सकता है, उसे उस फ्लैंज की क्लास कहते हैं। यानी वह फ्लैंज दिए गए टेम्परेचर पर कितने प्रेशर तक विद स्टैंड कर सकता है। फ्रेंड्स, किसी भी फ्लैंज की क्लास को तीन नामों से जानते हैं। पहली हुई क्लास, दूसरा हम उसे हैश से भी डिनोट करते हैं, third L B, L B S और पौंड। फ्रेंड्स, फ्लैंज का रेटिंग जितना ज़्यादा होगा फ्लैंज उतना ही स्ट्रोंग होगा, मजबूत होगा, उसकी ओडी भी ज़्यादा होगी। कम रेटिंग वाले फ्लैंज के मुकाबले वह स्ट्रोंग भी होगा, उसकी ओडी भी ज़्यादा होगी, उसकी पीसीडी भी ज़्यादा होगी। According to A N S I oblique A S M B B sixteen point five के अनुसार फ्लैंज की रेटिंग्स को सात पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जैसे 150, 300, 400, 600, 900, 1500, 2500, जिसमें से 400 क्लास के फ्लैंज बहुत ही रेयरली और स्पेशल पर्पज में यूज किए जाते हैं। बाकी रेटिंग्स के फ्लैंज आप अपने दैनिक के डेली रूटीन के जॉब में नॉर्मली देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब हम एक एग्जाम्पल के थ्रू इसे और अच्छे से समझ लेते हैं और आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सपोज करिए फ्रेंड्स, आपके पास दो फ्लैंज हैं सेम साइज के, छः इंच के, उनका मटेरियल भी सेम है A one zero five. Friends, but दोनों की क्लास अलग-अलग है। एक फ्लैंज हमारा 150 क्लास का है और सेकंड फ्लैंज हमारा 300 क्लास का है। तो 300 क्लास का फ्लैंज 100 क्लास के फ्लैंज से स्ट्रेंथ में भी ज़्यादा होगा, उसकी ओडी भी ज़्यादा होगी, उसका वेट भी ज़्यादा होगा।
फ्रेंड्स, चलिए अब हम इसे प्रेशर टेम्परेचर रेटिंग चार्ट से समझते हैं। फ्रेंड्स, एक अगर मैं फ्लेंज ले लूँ 150 क्लास का और एक फ्लेंज ले लूँ मैं 300 क्लास का, सेम साइज का, तो वह 150 क्लास का फ्लेंज अगर टेम्परेचर 38 डिग्री सेंटीग्रेड मैं दोनों का मान लूँ तो 150 क्लास का फ्लेंज 19.6 यानी 19.6 बार प्रेशर तक काम करेगा, जबकि 300 क्लास का फ्लेंज 51.1 बार प्रेशर तक काम करेगा। इसी तरह जैसे जैसे सेम साइज में हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते जाएंगे, प्रेशर डिक्रीज होता जाएगा, यानी उस फ्लेंज का प्रेशर विद स्टैंड यानी प्रेशर सहने की कैपेसिटी कम होती जाएगी। तो प्रेशर और टेम्परेचर दोनों एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। टेम्परेचर राइज होगा तो प्रेशर उस फ्लेंज का जो प्रेशर वो जितना झेल सकता है वो कम हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप लोग हमारे video में फ्लेंज के बारे में सब समझ गए होंगे। अगर किसी को ये प्रेशर टेम्परेचर टेबल की ज़रूरत है तो आप अपना नंबर मुझे व्हाट्सएप में कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, भेज दीजिए, जिससे मैं व्हाट्सएप पर आपको वो टेबल।